राहुल गांधी राजनीति में एक ऐसा नाम है जो कंट्रोवर्सी का हिस्सा हमेशा बने रहते हैं। कभी वो खुद ऐसी परिस्थिति पैदा कर देते हैं जिससे उनको ट्रोल होना पड़ता है और कभी खुद ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है जिसके बाद लोगों के ट्रोलिंग से वो खुद को बचा नहीं पाते। हाल ही में ऐसी कई घटनाएं हुई हैं जिसके बाद सबकी जुबान पर राहुल गांधी का नाम हुआ करता था। ये अलग बात है कि लोग वाहवाह की जगह उन्हें कोसने के लिए उनका नाम ले रहे थे। अमेरिका में सिख पर दिए गए बयान हो, रोजगार को लेकर दिए गए बयान हो या फिर जम्मू कश्मीर के पंडितों को पीओ के शरणार्थी कह देना। और अब मामला जो है वो आमला थाने के टीआईए ने राहुल गांधी को लेकर एक ऐसा पोस्ट कर दिया है जिसके बाद से हंगामा मचा हुआ है। तो कैसे एक बार फिर राहुल गांधी की जिंदगी में Yogi Adityanath और टीआईए के एक अफसर की वजह से टर्निंग पॉइंट आ चुका है, बताएंगे आपको इस खास स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो टर्निंग पॉइंट, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। इस बार एक ऐसे शख्स ने राहुल गांधी की बखिया उधेड़ी है जिसकी कल्पना भी वो उन्होंने कभी नहीं की होगी। दरअसल उत्तर प्रदेश के CM Yogi Adityanath ने कहा है कि एक तरफ वे लोग हैं जो भगवान राम की संस्कृति में पले बढ़े हैं और दूसरी तरफ वे लोग हैं जो रोमन संस्कृति में पले बढ़े हैं। वे बदनसीब जो दुर्भाग्य से खुद को आकस्मिक हिंदू कहते हैं, वे इसे कैसे बर्दाश्त करेंगे। यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने लोकसभा में विपक्ष के नेता और कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पर जमकर निशाना साधा। दरअसल राहुल गांधी ने राम मंदिर उद्घाटन समारोह को लेकर नाच गाना सरीखी टिप्पणी की थी। इस बयान पर निशाना साधते हुए CM Yogi Adityanath ने कहा कि यही तो आपका परिवार जीवन भर करता रहा है। Yogi Adityanath ने आगे कहा कि इस साल अयोध्या में भव्य राम मंदिर में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही राम मंदिर के लिए 500 साल बाद लंबा इंतजार खत्म हो गया। अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनते देखने के लिए हजारों हिंदुओं ने बलिदान दिया है। उन्होंने कहा कि 500 साल के इंतजार के बाद पूरा देश और दुनिया अभिभूत और खुश है, लेकिन इन बदनसीब कांग्रेसियों को इससे नफरत है। CM Yogi Adityanath ने कहा कि राम की संस्कृति और रोम की संस्कृति में बहुत अंतर है। आपको बता दें कि CM Yogi Adityanath ने हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर हिसार और पंचकुला में रैलियों को संबोधित किया। हरियाणा में 5 अक्टूबर को मतदान होगा, जबकि 8 अक्टूबर को मतगणना होगी।
एक रिपोर्ट के मुताबिक CM Yogi Adityanath ने कहा है कि एक तरफ वे लोग हैं जो भगवान राम की संस्कृति में पले बढ़े हैं, तो वहीं दूसरे वो लोग हैं जो रोमन संस्कृति में पले बढ़े हैं। वे बदनसीब हैं जो दुर्भाग्य से खुद को आकस्मिक हिंदू कहते हैं, वे कैसे ये बर्दाश्त करेंगे। सीएम योगी ने कहा कि वे कहते हैं कि अयोध्या में जब रामलला के मंदिर का उद्घाटन हो रहा था तब वहां पर नाच गाना चल रहा था। CM Yogi Adityanath जो है वो बात कर रहे हैं राहुल गांधी की। अरे जिंदगी भर तो यही तुम्हारा खानदान करता रहा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेसी कहते हैं कि भगवान राम का अस्तित्व नहीं था, वे भगवान राम और भगवान कृष्ण में विश्वास नहीं करते थे। वे कहते हैं कि भगवान राम और भगवान कृष्ण के लिए जमीन नहीं दी जानी चाहिए, बल्कि केवल वक्फ बोर्ड के लिए दी जानी चाहिए। इस बीच भाजपा ने हाल ही में राहुल गांधी के नाच गाना वाले बयान पर उनकी आलोचना की और कहा कि कांग्रेस नेता की टिप्पणी गांधी परिवार के असली स्वभाव और हिंदू धर्म के प्रति अवमानना को दर्शाती है। बीजेपी की यह प्रतिक्रिया सोशल मीडिया पर राहुल गांधी के एक वीडियो क्लिप के वायरल होने के बाद आई है, जिसमें उन्हें ये कहते हुए सुना गया है कि अमिताभ बच्चन, अंबानी और अडानी को राम मंदिर के अभिषेक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया था, लेकिन किसी गरीब व्यक्ति, मजदूर या किसान को इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए नहीं बुलाया गया था। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने पिछले गुरुवार को हरियाणा के बरवाला में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि वहां नाच गान हो रहा था। कांग्रेस नेता ने कहा था कि यही कारण है कि भाजपा लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के नेता अवधेश सिंह से अयोध्या लोकसभा सीट हार गई थी।
राहुल गांधी ने कहा, मुझे देखकर छुप जाती है बीजेपी।
हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियां तैयारियों में जोर शोर से जुटी हुई है। सभी दलों के नेता राज्य की अलग-अलग विधानसभाओं में अपने उम्मीदवारों के लिए ताबड़तोड़ रैलियां भी कर रहे हैं। इस क्रम में मंगलवार को बहादुरगढ़ में लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने रोड शो किया और जनसभा को संबोधित भी किया। इस दौरान उन्होंने जमकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने दावा किया कि उद्योगपति मुकेश अंबानी ने अपने बेटे की शादी में करोड़ों खर्च किए, जबकि किसान कर्ज में डूबकर ही शादी कर सकते हैं। राहुल गांधी ने कहा, क्या आपने अंबानी की शादी देखी है? अंबानी ने शादी में करोड़ों रुपए खर्च किए। ये किसका पैसा है? ये आपका पैसा है। आप अपने बच्चों की शादी के लिए बैंक से कर्ज लेते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने ऐसा ढांचा बनाया है जिसके तहत चुनिंदा 25 लोग शादियों में करोड़ों रुपए खर्च कर सकते हैं, लेकिन एक किसान कर्ज में डूबकर ही शादी का आयोजन कर सकता है। अगर ये संविधान पर हमला नहीं है तो और क्या है? राहुल गांधी फिर से एक बार हाथ में संविधान की कॉपी लिए खड़े थे। जितना पैसा पीएम मोदी अडानी और अंबानी को देंगे, उतना ही पैसा हम इस देश के गरीबों को देंगे।
राहुल गांधी का बयान, कांग्रेस सत्ता में आएगी तो सिलेंडर पाँच सौ रुपए में मिलेगा।
वहीं एक न्यूज एजेंसी के मुताबिक कांग्रेस नेता ने आगे कहा कि हरियाणा में जो रोजगार के अवसर थे वो बंद हो गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते थे कि गैस सिलेंडर की कीमत चार सौ रुपए हो गई है, आज बारह सौ रुपए है असल में। जब कांग्रेस सत्ता में आएगी तो सिलेंडर की कीमत पांच सौ रुपए हो जाएगी, यानी हम आपकी जेब में सात सौ रुपए डालेंगे। हरियाणा की महिलाओं के खाते में हर महीने दो हजार रुपए डाले जाएंगे। किसान अपना अनाज बेचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सरकार खरीद नहीं रही। किसान जानते हैं कि उन्हें धान, गेहूं और गन्ने का सही दाम नहीं मिल रहा है। कांग्रेस की सरकार आते ही किसानों से धान खरीदेगी। राहुल ने कहा कि हम किसानों को एमएसपी देंगे। पहले जेलों से फिरौती के लिए फोन आते थे, लेकिन अब विदेशों से फोन आते हैं। हरियाणा सरकार ने बेरोजगारी का जाल बिछा दिया है। दो लाख सरकारी नौकरियां खाली है। कांग्रेस सरकार इन खाली पदों को भरेगी। गरीबों को सौ गज के प्लॉट और दो बेडरूम के घर के लिए तीन दशमलव पाँच यानी लगभग साढ़े तीन लाख रुपए और तीन सौ यूनिट मुफ्त बिजली और पच्चीस लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा।
कांग्रेस सांसद ने कहा, संविधान पर हमला कर रही है बीजेपी।
उन्होंने आगे कहा कि बीजेपी लगातार संविधान पर हमला कर रही है। जब आरएसएस के लोग देश के संस्थानों में अपने लोगों को भरते हैं और दलितों को और पिछड़ों को कोई जगह नहीं मिलती है तो वे संविधान पर हमला करते हैं। जब पीएम मोदी अडानी और अंबानी की मदद करते हैं और देश की रोजगार व्यवस्था को नष्ट करते हैं तो वे संविधान पर हमला कर रहे हैं। भाजपा संविधान को नष्ट करने की कोशिश करती है और हम इसकी रक्षा करते हैं। जब पीएम मोदी अरबपतियों के 16 लाख करोड़ रुपए के कर्ज माफ करते हैं और किसानों, छात्रों का कर्ज माफ नहीं करते तो वे संविधान पर हमला कर रहे हैं। उन्होंने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि जब वे अडानी की मदद करने और किसानों की जिंदगी बर्बाद करने के लिए तीन कृषि कानून लाते हैं तो ये संविधान पर हमला है।
कांग्रेस नेता ने राहुल गांधी की उड़ाई फजीहत।
बैतूल में कांग्रेस नेता राहुल गांधी का डांस करते एक रील सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद विवाद शुरू हो गया है। करीब 43 सेकंड के वीडियो में राहुल गांधी डांस करते देखे जा रहे हैं, जिसमें वे जाति के मुद्दे पर बार-बार जाति जाति बोलते नजर आ रहे हैं। इसे लेकर नाराज कांग्रेसी एसपी कार्यालय में प्रदर्शन करते हुए पहुंच गए, जहां उन्होंने आमला थाने के टीआई सत्यप्रकाश सक्सेना पर अपने Facebook अकाउंट से राहुल गांधी का मीम वाला रील पोस्ट करने पर कार्रवाई की मांग की है। टीआई ने उनतीस सितंबर की रात सोशल मीडिया पर राहुल गांधी का मीम शेयर कर दिया था। इस मामले में टीआई ने इस मामले में उन्होंने फिर माफी भी मांगते हुए भूल से गलती हो गई ऐसा बताया और एक पोस्ट भी डाला है। दरअसल टीआई के Facebook अकाउंट से राहुल गांधी को लेकर एक मीम पोस्ट हो गया। करीब 42 सेकंड के इस वीडियो में गाने के बोल पर राहुल गांधी डांस करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें वे जाति के मुद्दे पर बार-बार जाति जाति बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। आमला के कांग्रेसियों ने इस पोस्ट को लेकर अपने मोबाइल में सेव कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया और बाद में ऑफिस पर जाकर खूब दंगा भड़काया।
टीआई ने पोस्ट किया माफीनामा।
इस मामले में टीआई से उनका पक्ष जानने के लिए संपर्क किया गया, लेकिन उन्होंने कॉल रिसीव नहीं किया। हालांकि उन्होंने अपने उसी अकाउंट पर एक और पोस्ट डालकर माफी मांगी, जिसमें उन्होंने लिखा कि राहुल गांधी जी से संबंधित एक वायरल वीडियो देखने के दौरान मेरे मोबाइल से गलती से शेयर हो गया, जिसकी जानकारी जैसे ही हुई मैंने उसे हटा दिया। राहुल जी हमारे देश के सम्माननीय नेता हैं। मेरे हृदय में उनके प्रति कभी भी असम्मान जैसी भावना नहीं रही है। सभी भाइयों जिनकी भावनाएं आहत हुई है, उनसे अनुरोध है कि मेरी भूल को क्षमा कर दें। राहुल गांधी की जिंदगी में इसी तरह बार-बार कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है जिससे एक टर्निंग पॉइंट आ जाता है। तो खबर पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में बताते जाइएगा। फिलहाल टर्निंग पॉइंट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।